इस कहाने की शुर्वात एक फैमली को दिखाने से होती है जिसमें मदर और उनकी दो बच्ची थी एक बेटा और एक बेटी बच्ची का नाम नेथन था हाली में इनकी डॉगी की मुथ हो गई थी जिस वज़ा से नेथन काफी दुखी था क्यूंकि वो अपने डॉगी से काफ अब अब ज़िफसा सप्णा आया सपने में वो एक बैफैर मिट को देखें जो चुमख रहा था ऐसल अब एक शीतानी पुत्ला है जिसका सरु बक्रे जैसा मगर इंसान जैसा होता है। बहुत सारे शेतानी कबीली ग्रूप्स बैफोमिट को अपना गौड समझ कर इसकी पूजा करती है। ये अजीब सा सपना देकर नेथन उड़ गया। उपर से उसे अपने डोगी की याद भी आ रही थी। इसलिए वो वैसे भी नई सोबा रहा था। उसे जा अगर वहां तक पहुंचा जा सकता है। इसलिए नेथन या अपने डोगी के गले का पटा कुरबानी की तोर पर रग दीता है। नेथन टॉलेट करने साइड में गया। जहां पेड़ के टेने पर लिखा हुआ था कि एक बार जो इस जंगल में आता है वो यहां से बचकर वापिस नहीं जाता है। यह एक करस्ट जंगल है। यह देखर नेतन को अजीब लगा। इसलिए वो बाग कर वापिस और इने के पास आ गया। और यह दोनों आगे बच जाती है। उस जगह पर जाने लगी जहां इन्हें हेल की दरवाजे के लिए गड़्डा खोदना थ जिसे जादो करने के लिए आम तोर पर बनाया जाता है। और यह सब चीज़े स्टार के पांचे कोनों में रख दीती है। फिर उनसे दुआ करनी लगी ताकि गौड इन्हें डीमन्स शितानों से बचा की रखें। जिसके बाद वो पने काम पर लगए गड़्डा खोदना तब नेतन कहता है मैं हलका म्यूजिक सुदने की कोशिश कर रहा हूँ। अब यहां एक अजीब चीज़ नौटिस करने वाली थी। जब नेतन ने क्रॉस बनाया था तब वो एकदम सीधा था पर अब वो उल्टा हो गया था। फैर दोनों बेन बाई अब अपनी टेंट की पास आ गया। कुश दूरी पर एक आदमी को देखती हैं जो अपनी बस जान लेने ही वाला था। उसकी पास एक सफेद रंग का टैडी भी था। और अब जैसे आदमी अपने पेट में चाप को गुसाने वाला होता है कि तब नेतन उसे देखकर चीख मार दीता है। आदम अधर नेतन काफी डर गया वो चिलानी लगता है। तब उसकी ऐसी हाला देकर औरेली फोरण उसे टैंक में ले आती है। यहां पता चला कि औरेली नेतन को सिर्फ यह तसली देने की निये लाई थी। वो अपने साथ अपनी डॉगी का पट्टा भी लेकर आई थी। तकि नेतन को दिखा सके कि डॉग इने हैं से अपना पट्टा भी जा है। जिसका मतलब था कि नेतन समाझ जाएं कि वो अव वापिस कभी नहीं आ सकती। और उसी थोड़ी तसर नहीं हो उसका दर्द कम हो सकी। रात को सोने से पहने औरेली नेतन को कहती है कि जाकर ब्रैश कर पर वो उसकी एक नहीं सुनता। इसलिए और इली वो शितानी किताब निकाल कर नेतन को तीन सर वाला डॉग दिखाती है। बताने लगी कि ये हलका गेट कीपर रखवाला है जिससे जंजीरों से बादा गया है। इस तीन सर वाली डॉग की सोने की ताकत बहुत तेज है। इसलिए तुम अगर ब्रेश नहीं करोगी तो वो स्मेल करके यहां आएगा और तुम्हें मार दीगा, मार कर फिर खा जाएगा। ये सुनकर नेतन काफी तर गया और अव वो फोरण ब्रेश करने चिना चाता है। वो जब नदी के पास था तो वाँ एक कष्टी को देखता जिसने किष्टी चिनाने वाला आदमी एक औरत को कहीं ली जा रहा था। औरत की हालत काफी अजीब थी। ये देखकर नेतन काफी तर गया और वो जन्ती से बापकर टेंट में आ गया। सो जाता है। जिस तुरान उसे फिट से एक सपना आया। उसने देखा कि बटक्ती ह कोई आग से एक काली पर चाही बाहिर आ रही है। वो काफी कितरनाक था। वो पिर किताब में उसी तीन सरवले डॉग को देखता है। फोरान बाद उसने देखा कि दो डीमन उस गड़े से निकलकर बाहिर आ गई है। जिन्होंने इनसान के जिल पहन ली हैं और वो यह देखता हैं जिस पर दिखा था कि कोई भी इस जिंगल से वापिस नहीं जा सकता। इस बार उस पर खून भी लगा हुआ था। अब यहां हमें पता चला कि उन्होंने गड़ा इतना खूद लिया है कि वो अब दूसरी लेवल पर आ गई थी जिसका मतलब था औरली को बताता है कि हम दूसरी लेवल पर पहुंच देए क्योंकि डेमन्स ने मुझे नौचा आए यह कहकर वो अपनी बाजो पर लगी खरोचो के निशान भी दिखाता है। पर क्यूंकि औरली को डेमन्स पर एकीन नहीं था इसलिए वो यह समझते है कि जरूर नेथर न साइड में रख देती है। ताकि वो नेतन को यकीन दिना सकें कि हमारे डॉगी ने पट्टा वापिस वेजाए और वो खुद वापिस नहीं आ सकती। अब अच्छाना कि उन्हें हेलकी म्यूजी की आवास सुनाई देनी रखती है। वो अब तीसरी लेवल पर पहुंच ग और बैफोमेट अजीब तरह से हिन रहा था और अब ये डीमन्स उसके नीचे आग लगा देती है। ये देकर और ली समझ जाती है कि जिस आदमे को हमने देखा था जो अपनी जान लेने लगा था ये सफेड ठेड़ी उसी का है। इन दोनर डीमन्स ने इस आदमे को बैफ दोन का दाइरा बना हुआ था जो देकर दोनों काफी डर गए वो काले डीमन्स भी इनका पीछा कर रही थी। नेतन और और अरली जन्दी से एक कश्टी में बैठी यहां से निकलने लगती हैं पर तबी पानी में से एक चीज बाहिर आकर नेतन को अंदर खीशने लगती है दोनों के पास पीज दिया था जो देकर दोनों फाकर टेंट में आ जाती हैं काफी डेरे हुए थी। यहां और अरली नेतन को बताती है कि मैंने तुम से चूट कहा था कि हम अपने डॉगी को वापिस ला सकती हैं असल बात तो यह है कि जो एक बार मर जाता है उसे वापिस नहीं लाया जा सकता मैंने दो ऐसा बस इसलिए कहा ताकि तुम्हारा दर्ब कम हो सकी नीथलों से कहता है कि मैं सबसी बड़े डेमन से मिला हूँ जो मुझे हमारे घर के पीछे ही दिखा था उसने तो मुझे तब ही बता दिया था कि तुमारी बेहन तुमारे साथ एक चाल चलेगी तुमारे डॉगी का पटा इस्तमाल करके जो सुनकर और इली काफी खबरा गई और तबी वो डीमन इन दोनों पर हमला कर दीता है ये दोनों भाकर एक पेड़ पर चुड़ गी काफी दीर तक उदरी बैठी रही तो इनकी वहीं पर आंग लग चाती है साथे यहां हमी पता चिला कि वो अब चोथे लेवल पर पहुंच गई है जिसका मतलब था दर की ताकर अब पास्ट माजी के एक सीन से हमी पता चिला कि एक दिन उनकी डॉगी ने निथन को काट लिया था इसलिए निथन की मौम ने उसे बुरा कहा था कि वो हैल में गई होगी यही मगर आदमी जोनी देख चुकी थी फोरण ही शूट कर दीती हैं मगर जिस गोले से शूट किया गया था वो बेहोश करने वाली थी दोनों आदमी उन्हें पिंजरे में ले जाकर बन कर दीती हैं एक आदमी और इनी को परेशान करनी लगा जो देकर निथन को बहुत बुरा दीती हैं गन लेकर दोना को शूट कर दीती हैं जिसे वो मारेगी जबती नेथन बैफरमिट से बाहर निकल कर यहां से पाग जाता है और अब और ली भी उसके पीछी पीछी पाग ने लिखती हैं यहां पता चिला कि अब यह दोनों पांचवे और आखरी लेवल पर आ लेगी ने लगता हैं उसके जीरे पर अजीब तरह की शेतानी मुस्कुरार थी जिसके बाद हम एक ट्राइंगल को देखती हैं और इसकी फोरण बाद और ली एक जुगा पर भागते हुए नजर आती हैं क्यूंकि उसकी पीछी वह सारी काले डीमन्स पड़े हुए थी और ली जोर-जोर से डीमन्स पर चिलना रही थी फिर गईन लेकर टैंड पे गुश जाती हैं इसी वेच नितन भी दिखाया गया जिसके हाथ में जंजीर थी और वो टैंड की तरफ ही जा रहा था इसी जंगल के एक घर में हमें कपल को देखती हैं जिनकी हालत बहुत खराब जिसकी बाद अब कोई उन्हें शूट करके ही चान से मार डालता हैं और उनकी हाथ में हम एक सीद देखती हैं पुरन बाद ही डैविल दिखाया गया जो बहुत बहुत सूरत खौफनाग था पेड़ पर लिखी गई वो बात सच थी कि जो भी इस जंगल में आएगा वो यह यहां से बचकर वापिस नहीं जा सकता अब नीतन तो डीमन बन गया था जिबी वो काला होकर बाहिर आया और उसके चीरी पर अजीब तरह की शेताने मुस्कुराइट थी जिबकि उसकी बहन औरनी को तो डैविल अब खुद ही मार देगा अब हैं तक जाने की पांच लेव होगी मौत उतनी ही तुमारे पास आती रहेगी ट्राइंगल का मतलब इस फिल्म में ये था कि डैविल ने उन्हें अब इस तरह ट्राइंगल में पसा लिया था कि वो यहां से बचकर नहीं निकल सकती जैसे दोनों बहन भाई ने हलांकि बागने की कोशिश की थी पर वो इ ट्राइंगल की हर कोने पर मोत ही थी जो खुद वो डैविन था और इस फिल्म की कहानी भी यही पर खत्म जाती है